Hi guys, this is Ayush and welcome back to the channel. आज के वीडियो में बात करेंगे पांच swing trading stocks की जो कि अपने ब्रेकआउट लेवल के आसपास ट्रेड कर रहे हैं और आने वाले वीक में एक अच्छा मोमेंटम ऊपर के साइड दे सकते हैं। सबसे पहले आपको एक बार निफ्टी का मैं ओवरव्यू देता हूं, because stock जो है निफ्टी को फॉलो करते हैं। निफ्टी अगर हम बात कर ले अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करने लगा है, जस्ट 20-25 पॉइंट से ही छोड़ के गया है। ये जो दिसंबर में ऑल टाइम हाई बना हुआ था वहां से एक स्लो एंड स्टेडी आपको नीचे के साइड फॉल देखने को मिला था और सेम तरीके से यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न बनाने के बाद ये ऊपर का मोमेंटम आपको देखने को मिला है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेंड हम इसको बोलते हैं। एक ट्रेंड के बाद बस 20 से 25% इसने हर बार रिट्रेस किया है। अब सेम लेंथ का ट्रेंड ऊपर भी बन चुका है। तो क्वेश्चन इस, क्या यहाँ से डायरेक्टली ये ब्रेकआउट करेगा या फिर यहाँ पे एक बार रिट्रेस करने के बाद फिर से ऊपर ब्रेकआउट करेगा, जैसा कि आपको हर बार ये देखने को मिला है रिट्रेसमेंट। तो अगर ये रिट्रेस करके ऊपर ब्रेकआउट करे तो इसको हम बहुत ही हेल्दी एक करेक्शन बोलेंगे। लेकिन ठीक है, अगर ये डायरेक्टली ब्रेकआउट करेगा तो भी बहुत सारे लोग यहाँ पर ट्रैप होने वाले हैं, तो वो भी एक स्ट्रेंथ ऊपर के साइड इसको दे सकता है। अभी नेक्स्ट वीक के लिए आपको एरिया ऑफ डिफेंस कहाँ पे है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो प्राइस को अब 640 या फिर 620 मान लो, ये जो लेवल मैंने ड्रॉ कर रखा है इसके नीचे जल्दी से नहीं आना चाहिए। इसको अगर कंसोलिडेट करना है तो ये रेंज जो 200 पॉइंट का, इस रेंज में कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर ब्रेक करे तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर 640 के नीचे आएगा तो एक पहला साइन देगा वीकनेस का, ठीक है। ऊपर से अगर आप यहाँ पे ट्रेंड लाइन देखेंगे तो ये भी एक ट्रेंड लाइन चली आ रही होगी छोटे टाइम फ्रेम पे। अगर ये ट्रेंड लाइन नीचे की साइड ब्रेक होगी तो आने वाले टाइम में 500, और गलती से 500 ब्रेक हो गया तो फिर ये वीक हो जाएगा। लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होने वाला है। 640 600 का जो रेंज है और 700 850 का, इसके बीच में कंसोलिडेट करके ऊपर निकाल देगा या फिर डायरेक्ट निकालेगा। आपको बस यहाँ पे एरिया ऑफ डिफेंस पता होना चाहिए। प्राइस इसके नीचे आने लगे तो धीरे धीरे अपने जो swing trading के पोजीशन है उसको आप लाइट करना स्टार्ट करेंगे। अगर 500 के नीचे आ गया तो फिर आप सारे पोजीशंस को अपने कट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। सबसे पहले हम बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेते हैं। अभी यहाँ पे अगर आप देखेंगे बैंक निफ्टी का चार्ट, लास्ट डे का यहाँ पे कैंडल अपडेट नहीं हुआ, ये कुछ ग्रीन कैंडल ऐसी बनी हुई थी। आ, अपना जो ऑल टाइम हाई उससे ऊपर ऑलरेडी ट्रेड कर रखा है और यहाँ पे आपको एक फ्लैग एंड पोल का पैटर्न दिख रहा है, ठीक है। अब फ्लैग एंड पोल के पैटर्न के बाद क्या होता है कि ये ऊपर ब्रेक करता है। जिस हिसाब से ये लास्ट जो कैंडल है वो पूरी तरीके से कवर हुई ऊपर के साइड, क्लियरली देखने में लग रहा है कि बहुत ही तगड़ी एक स्ट्रेंथ है बायर्स के पास ऊपर वाली, और हो ना हो आने वाले वीक में इसको ऊपर ब्रेक कर देना चाहिए। अगर यहाँ पे 44,500 का लेवल ब्रेक करेगा तो मे बी एक से दो दिन के अंदर आपको 45,000 का जो राउंड नंबर है वहां तक के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हैं। पहला आपको साइन कब पता चलेगा, यहाँ पे जो रेड कैंडल है इसका हाई क्रॉस हो, मतलब कि फोर्टी फोर टू हंड्रेड ये लेवल ब्रेक होते ही आपको एक फर्स्ट साइन आ जाएगा कि पहला टारगेट तो आपको फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड मिलेगा और फोर्टी फाइव हंड्रेड जो कि ऑल टाइम हाई है वो अगर ब्रेक हो गया तो पैंतालीस हज़ार का आपको स्ट्रेट टारगेट है। इसके बाद जो रेंज है ना वो यही रेंज है। अगर इसको कंसोलिडेट करना है तो यही एक हज़ार पॉइंट के रेंज में कंसोलिडेट करेगा, मे बी एक वीक दो वीक और, बिकॉज ये बहुत ही बड़ी एक ट्रेंड है। तो उसके बाद अगर एक महीने कंसोलिडेट कर भी जाता है ना, कोई खास बात नहीं होती है, लेकिन ब्रेक पूरी उम्मीद है कि ऊपर की साइड ही करने वाला है। ठीक है, एरिया ऑफ डिफेंस मैंने आपको बता दिया एंड बाकी चीजें आप देख सकते हैं। सबसे पहले स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। पहला स्टॉक हमारे पास हिंदुस्तान यूनिलीवर। फिलहाल अभी एक पिछले दो तीन वीक से कंज्यूमर सेक्टर जो है एफएमसीजी वो काफी एक स्ट्रेंथ शो कर रहा है। यहाँ पे मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर का चार्ट आपके सामने लगा रखा है, जिसको ये प्राइस मल्टीपल टाइम अपना रेजिस्टेंस को टेस्ट कर चुका है। रेजिस्टेंस कितना है? सत्ताईस सौ उनतीस का ये रेजिस्टेंस है। प्राइस अगर ये रेजिस्टेंस ऊपर ब्रेक करके मे बी एक दो घंटे होल्ड कर जाता है तो विदाउट एनी सेकेंड थॉट अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ और तीन हज़ार, ये तीन टारगेट आपको आने वाले वीक में देखने को मिल सकते हैं। तीन टारगेट एज इन अगर आप एक वीक के ट्रेड के लिए प्लान कर रहे हैं तो अट्ठाईस सौ, अगर आप एक महीने के लिए ट्रेड के लिए प्लान कर रहे हैं तो मे बी आपको दस परसेंट भी देखे जाए, तो वो आपके टाइम फ्रेम के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका टारगेट कितना बड़ा होगा। स्टॉप लॉस आपका सेफ है। अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो लास्ट स्विंग में हमेशा आपको बोलता हूँ, ये जो लास्ट स्विंग है ये आपका स्टॉप लॉस होगा। किसी को अगर बड़ा लग रहा हो तो आप बीच में कहीं स्टॉप लॉस डाल सकते हैं, लेकिन बीच में स्टॉप लॉस डालने में क्या होता है, देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ। प्राइस जैसे कि ये एक स्विंग बना के ऊपर निकल गया, ठीक है। अगर आप स्टॉप लॉस यहाँ कहीं डाल के रख रहे हैं क्योंकि आपको ये बड़ा लग रहा है नीचे वाला, तो इसमें आपको दो चीजें होती हैं, या तो डायरेक्टली निकल जाएगा तो आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, या फिर एक बार आपका स्टॉप लॉस हिट करने के बाद फिर ये ऊपर निकलेगा। ऐसे केस में आपको यहाँ पे रिटेस्ट करना पड़ता है। या तो आप बड़ा स्टॉप लॉस दे के जाएंगे तो आपका स्टॉप लॉस हिट ही नहीं होगा वो वोलेटिलिटी में, या फिर अगर आप छोटा स्टॉप लॉस देना चाहते हैं तो थोड़ा सा रिटेस्ट करने का आपके पास दम होना चाहिए। अगर आप एक बार स्टॉप लॉस हिट खा सकते हैं उसके बाद भी रिटेस्ट कर सकते हैं तो आप छोटा स्टॉप लॉस रख के काम कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट स्टॉक की हम बात कर ले केपीआर मिल्स। 630 का ये रेंज है, यहाँ पे मल्टीपल टाइम टेस्ट करके एक बार में इतना नीचे आया था, सेकंड टाइम में थोड़ा सा कम नीचे आया। इट मीन्स आपको यहाँ पे क्लियरली पता चल रहा है कि जो भी यहाँ पे प्रीवियस स्विंग है वो धीरे धीरे ऊपर शिफ्ट होते जा रहे हैं, और ऊपर शिफ्ट होने का क्या मतलब होता है कि बायर्स अपने पूरे पूरे कंट्रोल में है। ठीक है, यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने को मिला, उसके बाद ये रिटेस्ट है। अब यहाँ पे अगर गलती से भी 645 का लेवल ऊपर के साइड क्रॉस होता है तो जस्ट यहाँ पे तीन से चार परसेंट का स्टॉप लॉस हो, 630 का जो राउंड नंबर है ना इसके जस्ट नीचे हम स्टॉप लॉस डाल देंगे दो रुपए, और यहाँ से अगर निकलेगा तो 700 का टारगेट आपको कहीं भी नहीं गया, आराम से देखने को मिलेगा। 645 के ऊपर हम लॉन्ग जा सकते हैं, 700 का पहला टारगेट आपको बिल्कुल देखने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस मैंने आपको बता दिया, ये आपका 25-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस हार्डली है यहाँ, ठीक है। ये आपका केपीआर मिल हो गया।
एंड थर्ड स्टॉक हमारे पास जो है बैंक ऑफ बड़ौदा। जैसा कि हम बैंक निफ्टी में देख सकते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग रैली आपको ऊपर देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन पूरा होते दिख रहा है। सेम चार्ट यहाँ भी देखने को मिल रहा है। अपने ऑल टाइम हाई के आसपास मल्टीपल टाइम ये टेस्ट कर चुका है, वन, टू और थ्री, और यहाँ से आपको एक ऊपर ट्रेंड भी देखने को मिल रहा है। दूसरी चीज, अगर आप यहाँ पे स्विंग लोज देखेंगे तो हर एक स्विंग लो ऊपर शिफ्ट होते गया है, इसको हम हायर लोज बोलते हैं। जब भी एक हायर लोज के केस में बनता है और ऊपर यहाँ पे जो हाइज है वो अगर फ्लैट हो जाते हैं ना, तो चांसेस पूरे पूरे होते हैं ब्रेकआउट के। ब्रेकआउट का रेंज कौन सा है? 189 का ये एरिया है। इसके ऊपर अगर एक घंटे की कैंडल क्लोज हो जाती है देन आपको फर्स्ट टारगेट तो यहाँ तक मिलेंगे जो लोग स्कैल्पिंग करना चाहते हैं, मतलब कि छोटे टाइम फ्रेम में स्कैल्पिंग एज इन जैसे कि तीन चार दिन के लिए अगर आप रखना चाहते हैं तो यहाँ पे छः सात रुपए का स्टॉप लॉस टारगेट लेके आप निकल सकते हैं। लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म में रखना है, पोजिशनल के लिए रखना है, एक महीने के लिए रखना चाहते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इस एरिया से निकलने के बाद इसको यहाँ भी रेजिस्टेंस मिलेगा। हो सकता है कि यहाँ जाने के बाद एक कैंडल होल्ड करे, लेकिन सूनर और लेटर ये निकाल के कम से कम आपको मिनिमम पहला टारगेट 200 फिर 210 का टारगेट इजीली देके जाएगा। बैंक निफ्टी अगर अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेगा तो ये सारे स्टॉक्स हैं जो कि उसको हेल्प करेंगे। इतनी आसानी से स्टॉक नीचे नहीं जाने वाले। अगर इसको नीचे जाना था ना तो यहाँ पे इतने देर तक कंसोलिडेट ना किया होता, इमीडिएटली यहाँ पे नीचे आ गया होता। ठीक है, लास्ट सेकेंड लास्ट स्टॉक हमारे पास जो है दैट इज डिविस लैब. अब हम इस स्टॉक की बात कर ले तो यहाँ पे देखो ये एक रेंज है जिसको आप की लेवल बोल सकते हैं। की लेवल एज इन जो दोनों साइड से रिस्पेक्ट होता है। प्राइस पहले तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया करता था, अभी यहाँ पे वापस से रेजिस्टेंस ले रहा है। नाउ सेम लेवल पे ये अगेन यहाँ पे कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर ये ब्रेक कर चुका है। करंट लेवल पे हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हमारा ये पाँच परसेंट का जाएगा, जितना भी आपको पाँच परसेंट जाए इसमें आप रख लीजिए, उसके अकॉर्डिंग आप अपने टारगेट को प्लान कर सकते हैं। अगर चार्ट वाइज टारगेट की बात करें तो ये एक हमें रेजिस्टेंस दिख रहा है थर्टी एट हंड्रेड के आसपास, जो कि यहाँ से अभी भी ऑलमोस्ट ढाई सौ पॉइंट, दो सौ बीस पॉइंट है। तो सात आठ परसेंट कहीं नहीं गए, पाँच परसेंट का स्टॉप लॉस और आठ परसेंट का टारगेट कोई बुरा नहीं है। हर स्टॉक में जरूरी नहीं है कि आपको वन टू टू मिले, कभी कभी हम one is to one point five में भी काम कर सकते हैं। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होती है कि वन इस टू वन से नीचे कोई भी ट्रेड कभी भी आपको नहीं लेनी है, ठीक है, वरना जो प्रोबेबिलिटी है वो आपके अगेंस्ट में काम करने लगती है। लास्ट स्टॉक हमारे पास जो है दैट इज इंडियन रेलवेज. अब ये स्टॉक मैंने लास्ट वीक भी दे रखा था, अगर आपने लास्ट वीक के वीडियोस देखे हैं तो हर स्टॉक प्रॉपर ब्रेकआउट के साथ एक अच्छा काम करके दिया है आपको लास्ट वीक में। अगर आपने नहीं देखा है तो लास्ट वीक का वीडियो देख लीजिएगा, वो स्टॉक्स अभी भी काम आते हैं। कुछ लोग पूछते हैं कि लास्ट वीक के जो वीडियोस होते हैं वो हम नेक्स्ट वीक में फॉलो करें या ना करें। देखो, हम जो एनालिसिस करके आपको देते हैं वो डेली टाइम फ्रेम पे देते हैं, तो अगर आप आवरली टाइम फ्रेम एनालिसिस करते हैं तो वो जो एनालिसिस होता है वो आपका सिर्फ और सिर्फ एक वीक या फिर दस दिन के लिए काम करता है। लेकिन अगर आप डेली टाइम फ्रेम पर एनालिसिस करते हैं तो वो आपका पूरा पूरा महीना चलता है। आप प्रीवियस वीक के वीडियोस को भी आराम से फॉलो कर सकते हैं। पांच स्टॉक प्रीवियस हो गए, पांचवी स्टॉक इस वीक के हो गए, उसमें से आप अपने एनालिसिस करेंगे और आपको उसमें से टॉप टेन में से जो भी तीन से चार पांच स्टॉक पसंद है उनको आप लेके रख सकते हैं, ठीक है।
इंडियन रेलवे की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने बात करी थी कहीं ना कहीं इस लेवल पे कि ब्रेकआउट होगा तो आप इंटर कर सकते हैं, और एक प्यारी से कैंडल के साथ यहाँ पे ये जो लेवल था इसको ब्रेकआउट करके दिया है। नाउ यहाँ पे अगर हम एंट्री की बात करें, करंट प्राइस पे भी आप अगेन एंटर कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपका ये जो लास्ट स्विंग है इसके जस्ट नीचे है और ये आपका स्टॉप लॉस हो गया है। इसके अगेंस्ट में आप जो फर्स्ट टारगेट है 700 का हो जाएगा और धीरे धीरे करके ये जो गैप पेंडिंग है हो सकता है कि गैप फिल भी कर दे और 730 तक के टारगेट आपको आने वाले 2 से 3 वीक में देके जाए। एक वीक की बात करें तो मैक्सिमम आप 700 का टारगेट रखेंगे और आपका जो स्टॉप लॉस है ये जो कैंडल बनी हुई है ना बड़ी वाली, इसके जस्ट नीचे भी डाल सकते हैं, कोई खास बात नहीं है। इतनी बड़ी कैंडल बनी, इट मीन्स कि ये कैंडल नीचे के साइड क्रॉस अब नहीं होनी चाहिए आसानी से। अगर क्रॉस होती है तो एक डेंजर साइन हो सकता है। और आपका जो लास्ट लेवल ऑफ डिफेंस है वो है यहाँ पे 638 का लेवल, 638 के नीचे इसको किसी भी सूरत में नहीं आना चाहिए। ठीक है, ये 5 स्टॉक्स है जो कि आप आने वाले वीक में ट्रेड कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, अगर आपको एनालिसिस पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आप, एंड आपको डेफिनेटली वहाँ पे रिप्लाई मैं कर दूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and thanks for watching.